बंधन पर हर हिंदुस्तान के भाई बहन को डेडिकेटेड है, तो इसलिए इस कविता को आखिर तक ज़रूर सुनना और अगर अच्छा लगे तो शेयर करना ना भूलें। एक कच्ची डोरी हूँ मैं, फिर भी मजबूती से बंधी हूँ मैं, कलाई पर सजी हूँ मैं, क्योंकि आया Rakhi Ka Tyohar. ये जो Rakhi का था त्योहार, बचपन में लगता था बड़ा खास। मेहमानों के आने की रहती थी बड़ी आस, क्योंकि मेहमान जो आते थे तो संग तोहफे भी लाते थे। आपका तो पता नहीं भाई, पर मुझे छुप छुप कर मिठाई खाना और किस किस ने क्या क्या गिफ्ट दिए हैं ये देखना बहुत अच्छा लगता था। सारे साल की लड़ाई और ख़ास दिन पर Rakhi और मिठाई पल में भुला देती थी शिकवे और शिकायतों को, और याद दिला देती थी एहसास अपनी बहन की रक्षा का। वो जो भरती थी कलाई खूब सारी राखियों से, तो गर्व से गिनते थे कि किसने ज़्यादा राखियाँ बांधी हैं मिलकर दोस्तों के संग। कई दिन पहले राखियों की चिट्ठियाँ लिखी जाती थी, चावल, फूल और टीके से सजावट होती थी, और किसी की Rakhi अगर Rakhi वाले दिन तक ना आए तो पूरा साल इसकी शिकायत होती थी। बहनें भी खूब लूटा करती थी Rakhi के बहाने, अपनी फरमाइशें रखा करती थी और खुद को दुनिया की सबसे खुशकिस्मत बहन समझती थी। जाने कहाँ गए वो दिन जिन्हें मैं भुला नहीं पाता हूँ, चाहकर भी उन दिनों को वापस मैं ला नहीं पाता हूँ। ये जो पैसे कमाने के चक्कर में और स्टेटस बढ़ाने के चक्कर में दूर दूर भागते जा रहे हैं, अपने अपनों से दूर होते जा रहे हैं, माँ बाप की प्रॉपर्टी में हिस्से के चक्कर में खटास बढ़ा रहे हैं। ये जो ऑनलाइन राखियाँ तुम भिजवा रहे हो, अपना टाइम और पैसे तुम बचा रहे हो, पर तुमने तुम्हें नहीं पता तुम पीछे क्या क्या छोड़े जा रहे हो। पूछो उनसे जिनका कोई भाई नहीं है, Rakhi Ka Tyohar तो है उनके लिए बेकार।
कौन करेगा उनकी रक्षा, ये है बड़ा सवाल। तभी तो छेड़ते हैं छिछोरे और देखती है जनता तमाशा। अगर उसका भी कोई भाई होता तो चला आता दुनिया से लड़ने। कुछ हो जाए अगर उसके साथ गलत तो हम चिल्लाते हैं। सोशल मीडिया पर अपना गुस्सा भी खूब दिखाते हैं। जस्टिस फॉर की गुहार भी हम लगाते हैं। अच्छा हो कि हम अपने आसपास के लोगों की ढाल बन जाएँ और रक्षाबंधन का असली मतलब लोगों को समझाएँ। रक्षाबंधन का पर्व शुरू हुआ था द्रौपदी की कहानी से। रक्षा की थी श्री कृष्ण ने एक अबला नारी की। मुझे लगता है कि अगर हम उन बहनों के साथ खड़े हो जाएँ तो उन छेड़ने वालों की क्या औकात है कि वो अबला को छेड़ जाएँ। उन्हें ये एहसास रहेगा कि उस लड़की के साथ उसके लाखों भाई खड़े हैं। आजकल सिर्फ रिश्ते पैसों के तराजू में तोले जाते हैं। त्योहार के बाद किसने क्या क्या दिया, सिर्फ इस पर डिस्कशन होता है। भावना का कोई मोल नहीं है, सिर्फ पैसे का ही मोल है। असल खून भी पानी बनता जा रहा है। एक ही खानदान में होने के बावजूद चाचा चाची अंकल आंटी कहलाए जा रहे हैं और रक्षाबंधन की चिट्ठी की जगह व्हाट्सएप पर Happy Raksha Bandhan का ट्रेंड हो गया है। टीका अमेज़ोन से भिजवा दिया जा रहा है और भाई अपने माथे पर खुद ही तिलक लगा रहा है। अपने अपनों से ही दूरियाँ बढ़ा रहे हैं। अगर वाकई में आपको रक्षाबंधन मनाना है तो वही पुराना ज़माना लाना होगा। पहले तो अपने रिश्तों को सुधारना होगा। पैसों से ज़्यादा अपने रिश्तों को महत्व देना होगा। अपने अंदर के बच्चे को जगाना होगा। दूसरा, अपनों की ही नहीं, अपने आसपास के लोगों की भी रक्षा करनी होगी, ताकि वाकई में आप रक्षा के इस बंधन को निभा सको। धन्यवाद। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए, ताकि हमें ऐसे motivational video बनाने के लिए और प्रोत्साहन मिलता रहे।